नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएं मनोकामनाएं पूरी हों। दोस्तों आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूंगा और यहाँ पर आपकी पहले क्वेरी का आंसर देने के बाद ओवरऑल Palm रीडिंग पर आएंगे। तो पहला प्रश्न ये है कि आने वाले समय में करियर किस प्रकार का रहने वाला है, top position, authority, class one rank पर होने की कब तक और किस तरह की संभावनाएं हैं, पीसीएस क्लियर होगा या नहीं। तो यहाँ पर सबसे जो पॉजिटिव sign आपके पाम में डेवलप्ड होता दिखाई दे रहा है वो है यहाँ पर बनने वाला फिश। इस जगह पे ये फिश अभी प्रोमिनेंट हुआ नहीं है, यानी पूरा डेवलप हुआ नहीं है, लेकिन आने वाले समय में ये डेफिनेटली यहाँ पर डेवलप्ड होने वाला है। और इधर भी कुछ ऐसे ही fish सिंबल जैसे साइंस यहाँ पर आते दिखाई देंगे। इधर भी square का एक sign बना ही हुआ है। तो यहाँ पर इस तरह के सूर्य के क्षेत्र पर जब भी चिन्ह पाए जाते हैं तो ये सारे चिन्ह prosperity, progress, success, great life में अटेंशन दूसरों के द्वारा मिलने के योगों को भी रिप्रेजेंट करता है। ग्रेट अटेंशन तभी मिलता है जब हमारे पास पावर, पोजीशन एंड अथॉरिटी हो। और सूर्य गवर्नमेंट का ही कारक है, सूर्य टॉप पोजीशन अथॉरिटीज़ के कारक हैं, सूर्य यहाँ पर आपकी गुडविल, नेम, रिस्पेक्ट के कारक हैं। तो यहाँ पर इस तरह के sign यानी square जैसे sign प्रोटेक्शंस के sign होते हैं, यानी ये सारी चीज़ें आपको डेफिनेटली मिलेगी अपने लाइफ में। तो यहाँ पर fish सिंबल अगर डेवलप्ड होता है तो नेशनल लेवल तक भी नाम होने के आसार या अपने घर परिवार के कुल दीपक या बहुत बड़े स्तर पे जीवन में आने की योगों को ये निर्मित कर देता है। तो यहाँ पर ये चिन्ह कभी भी जीवन में आपको खाली बैठने नहीं देंगे, हिम्मत हारने नहीं देंगे, हमेशा प्रयत्नशील और जुनूनियत किस्म का व्यक्तित्व देंगे। सूर्य सबसे मेन कारक होते हैं आत्मविश्वास के, तो किसी भी तरह का कॉन्फिडेंस की कमी आपके अंदर नहीं रहने वाला है और डेडिकेशन काम के प्रति बहुत हाई लेवल का रहेगा। तो यही रीज़न भी है कि आपके जो luck line है उसमें स्लाइटली चेंजेस अब दिखने लग रहा है। अभी जैसे 34 की एज है और करेक्ट यहाँ पर ये पहला चेंज आता दिखाई दे रहा है, ये समय आपके जीवन का 37 का है। और इसके बाद फिर वापस से luck line में चेंजेस करेक्ट यहाँ पर 42 के एज में आ रही है और 42 के बाद में भी इसमें चेंजेस होता साफ-साफ दिखाई दे रहा है। तो इस तरह के जब चेंजेस होते हैं तो ये सारी की सारी रेखाओं में एक कॉमन पॉइंट आप ये देखेंगे कि ये ओवरलैप यहाँ पर इस तरह से ऊपर की तरफ डायरेक्टली करते चली जा रही है। तो इस तरह से ओवरलैप होना सीधे के सीधे करियर में, अर्निंग सोर्सेज में होने वाले पॉजिटिव एवं ड्रास्टिक चेंजेस को दर्शाता है। यानी कहीं ना कहीं पद सम्मान आपका 37 और 42 दोनों में ही बहुत अच्छा बढ़ने वाला है, इसीलिए काम करने की गतिविधि में भी परिवर्तन आपका होगा। तो करियर वाइज तो ये ग्रोथ दे ही रहा है। आने वाले समय में डबल सोर्स ऑफ अर्निंग होने की पूरी संभावनाएं भी हैं, क्योंकि अगर हम देखें तो डबल luck line भी है आपके पाम में और दूसरा डबल मरकरी लाइन भी है, जिसके कारण triangle भी एक तरह से डबल फॉर्मेशंस में बन रहा है, जिसके कारण पैसा अच्छा खासा जीवन में आने की संभावना और पैसे का बहुत अच्छा उपयोग होने की योग्यताओं को भी यह यहाँ दर्शा रहा है। और जब भी ऐसे डबल triangle या डबल सोर्स ऑफ अर्निंग ऐसे कॉम्बिनेशंस पाए गए हैं तो गुप्त रूप से भी जीवन में तरक्की होती है या पैसा आता है।
यहाँ पर एक और प्लस पॉइंट ये है कि आपका जो फर्स्ट फिंगर है उसकी लेंथ बहुत लॉन्ग है। तो फर्स्ट फिंगर की लेंथ जब इतनी लॉन्ग हो जाती है तो यह रिस्पॉन्सिबिलिटी टेकर बनाती है। तो जीवन में कभी किसी प्रकार की जिम्मेदारी से पीछे नहीं हटते हैं। बहुत कम उम्र से एक जो नेतृत्व करने की योग्यता है वो बहुत अच्छी होती है। इसलिए as a monitor, as a leader बहुत कम उम्र से ही होते हुए आप जैसे जातक देखने को मिलते हैं और दूसरों से काम निकलवाने की योग्यता अच्छी होती है। सेल्फ रिस्पेक्ट ज़्यादा होता है, नॉलेजेबल पर्सनैलिटी होती है, कभी भी आगे से किसी के सामने झुक नहीं पाते हैं या झुकने की आदत होता ही नहीं है। इसलिए एक मेंटल फोर्स है, एक डेडिकेशन है आंतरिक रूप से आपका कि आप क्लास वन पे जाइए जिसमें आपके हाथ के नीचे काम करने वाले लोगों की संख्या ज़्यादा हो, तो वो सारी चीज़ें सिद्ध होगी थर्टी सेवन के एज तक आते आते तक। और ये फर्स्ट फिंगर जब भी लेंथ वाइज लॉन्ग होते हैं तो जीवन में बहुत अच्छे सक्सेस को, रिस्पेक्ट को, पोजीशन को ऑन करने जैसे योगों को दर्शाता है। लेकिन वही मैरिड लाइफ या फैमिली लाइफ में उतना ध्यान ना दे पाने के कारण अननेसेसरली स्ट्रेसेस या एक तरह से प्रेशर या अनसेटिस्फेक्शन आपको या फैमिली को आपकी तरफ से डेफिनेटली मिलेगा। तो इस चीज़ को मेंटेन करिएगा, इस चीज़ को डेफिनेटली इग्नोर मत करिएगा, अदरवाइज़ ये अननेसेसरीली स्ट्रेसेस कहीं ना कहीं फैमिली लाइफ में दे सकता है। अदरवाइज़ देखें तो पीसीएस एग्ज़ाम करने में इस प्रकार की हथेली बहुत माहिर देखने को मिलती है जिसमें मस्तिष्क रेखा सीधी हो, क्योंकि ये कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम क्रैक करने में मदद करती है। और इस प्रकार के जैसे पॉजिटिव साइंस अगर हो जाएं तो लक में भी कोई कमी होती नहीं है और योग्यताओं में भी कोई कमी नहीं होने के कारण डेफिनेटली एडमिनिस्ट्रेशंस में आने के चांसेस हाई हो जाते हैं। फाइनेंशियल लेवल पे बिल्कुल बेफिक्र रहिए आप, आपका luck line का फॉर्मेशन बहुत अच्छा है। luck line भले ही रुक रुक करके चल रहा हो वो इतना ख़राब नहीं होता, क्योंकि ये जीवन में अपॉर्चुनिटी देते हैं, सेटिस्फेक्शन एक बार में नहीं मिलता, वो चीज़ यहाँ देखने को मिलती है। लेकिन पैसे के विषय में बात करें तो एक छोटा triangle भी अगर यहाँ पर बन जाता है तो वो अनंत पैसा दे देता है। तो यहाँ तो डबल triangle बने हुए हैं आपके मनी के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो पैसे की स्थिति तो बहुत बेहतरीन रहने वाली है। प्रॉपर्टीज़ बहुत अच्छा आप ऑन कर पाएंगे, क्योंकि अगर हम आपके पाम का स्ट्रक्चर देखें तो आपका जो यहाँ पर बेसिकली फिजिकल जोन जो है वो थोड़ा ज़्यादा एक्टिव हो रखा है। फिजिकल जोन और जब एक तरह से यहाँ प्रैक्टिकल जोन ज़्यादा एक्टिव होते हैं तो ये career oriented, money minded, business centred type of nature personality को डिनोट करते हैं। यानी बिजनेस सेंटर्ड यानी कहीं ना कहीं अपना फ़ायदा निकालना, लॉन्ग टर्म बेस्ड डिसीजंस या प्लानिंग या इन्वेस्टमेंट खासकर बहुत अच्छी कर पाना। और जो फिजिकल वर्ल्ड है वो भी जब डेवलप्ड होता है तो luxuries, comfort, royalty, standard of living और इस कंडीशन में सेंशुअल और एक प्रकार से तमाम तरह के प्लेजर, इन सभी चीज़, चीज़ों की फुलफिलमेंट डेफिनेटली होती है। जैसे कला प्रेमी, साहित्य प्रेमी आप इनके द्वारा होंगे। और वहीं शारीरिक गठन मजबूत होना, काम के प्रति डेडिकेशन बहुत स्ट्रॉन्ग होना, ये सारे कॉम्बिनेशन यानी अपना खान पान भी आप छोड़ देंगे अपने किसी भी पर्टिकुलर टास्क को पूरा करने के लिए, तो वो इस प्रैक्टिकल वर्ल्ड के कारण ही हो पा रहा है। तो ये जब दोनों किसी के भी हथेली में डेवलप्ड होते हैं तो प्रॉस्पेरिटी, प्रॉपर्टी और अथाह पैसे के साथ समृद्धि विकास होना तय होता है। मेंटल वर्ल्ड कम है तो इसका तात्पर्य ये हो गया कि बिना सोचे समझे काम करते हैं, पहले एक्शन लेते हैं, देन आफ्टर थिंकिंग करते हैं। तो ये आपका एक बेसिक नेचर है। लेकिन ओवरऑल ये सारे जो प्रोस्पेक्ट हैं ये सब हेल्प करेंगे आपको आपके डिज़ायर एम्बिशंस को फुलफिल करने के लिए। और मल्टीपल डिज़ायर आपके अंदर रहेगी क्योंकि जुपिटर एक्टिव हो रखे तो वो कभी भी एम्बिशंस को कम नहीं करते। तो इसका असर हमको सन माउंट के ऊपर दिख रहा है। ये जो इतनी सारी रेखाएँ हैं ये मल्टीटास्किंग नेचर को दर्शाती है कि आप हर क्षेत्र में हाथ आजमाएंगे, हर प्रकार का काम एक समय पर करेंगे या एक समय पर अनेकों काम करने की आदत आपके अंदर रहेगी। तो ये एक दूसरे को इस तरह से कनेक्ट करते हैं। लेकिन एट द एंड हमको सिर्फ मतलब है रिजल्ट से कि रिजल्ट किसी भी तरह से हमारे पक्ष में हो तो वो होता दिखाई दे रहा है आपका। तो इसके लिए आप बेफिक्र रहिए। मैरिड लाइफ की जहाँ तक बात है तो वहाँ पर इग्नोरेंस या फिर वहाँ पर अपने काम में बहुत बिजी होने के कारण, ध्यान न दे पाने के कारण प्रॉब्लम आ सकती है। लेकिन अगर हम सपोर्टिव लाइंस की बात करें तो वो बहुत एक्टिव है, तो पार्टनर आपको अंडरस्टैंड करने वाले या मैरिड लाइफ में किसी तरह की बहुत कोई मेजर प्रॉब्लम इश्यूज नहीं आता हुआ यहाँ दिखाई दे, दे रहा है, जो अपने आप में बहुत अच्छी बात भी है। और फाइनल जो लास्ट क्वेश्चन बचता है हेल्थ, तो यहाँ पर इंटरनल मार्स आपका डेवलप ठीक है, फेलेंजेस की स्थिति ठीक है, और अगर हम लाइफ लाइन के फ्लो देखें तो वो ठीक है, मरकरी लाइन अच्छा है जो डे रूटीन लाइफ अच्छा रखता है। तो हेल्थ के रिगार्डिंग इस कंडीशन में मेजर इश्यूज़ नहीं आते। माइनर इश्यूज़ हो सकते हैं क्योंकि हार्ट लाइन फैला हुआ है तो थोड़े बहुत कोलेस्ट्रॉल, शुगर, ब्लड प्रेशर इन सब के रिगार्डिंग हल्का फुल्का उतार चढ़ाव रहता है, लेकिन ऐसा भी कोई नेगेटिव असर इसका नहीं रहेगा जो हेल्थ के रिगार्डिंग ही स्ट्रेस आपको दे जाए, तो उसके लिए भी आप बेफिक्र रहिए। अब आते हैं यहाँ पर ओवरऑल पाम के एनालिसिस के अतिरिक्त। तो जब भी फिंगर की लेंथ शॉर्ट होती है तो ये फास्ट डिसीजन मेकिंग हैबिट को थोड़े जल्दबाजी या हड़बड़ी किस्म के नेचर को दर्शाता है। इस कंडीशन में इंस्टेंट डिसीजन लेना, अपने थॉट्स पर बहुत जल्दी काम करना, जिस बात से इंस्पायर्ड, मोटिवेटेड या इन्फ्लुएंस हुए हैं कुछ समय के अंतराल में वो काम करके दिखाना, ये सब बेसिक नेचर में रहेगा। आपका जुपिटर अच्छा है इसीलिए एट द एंड आप कैसे भी काम अपना करवा लेंगे। अदरवाइज ये लिटिल फिंगर जब भी शॉर्ट होती है तो काम आधे अधूरे अटक जाते हैं अगर एक समय पर एक से ज़्यादा काम किया जाए। बिना सोचे समझे दिया गया, अ, कमिटमेंट कभी भी पूरा नहीं कर पाते। चीज़ों को रख करके भूल जाना, मनी मैनेजमेंट वीक होना, स्टेज फिर बचपन में देखने को मिलना, आगे से रहकर कहीं कम्युनिकेट नहीं कर पाना क्योंकि हल्का हिचकिचाहट होना, ये मरकरी का मेजर जो है यहाँ रिजल्ट होता है। लेकिन ये अपने पूरे रिजल्ट आपके केस में नहीं देंगे क्योंकि आपका जो जुपिटर फिंगर है वो बहुत एक्टिव है, बहुत ज़्यादा डेवलप्ड है। तो ये एक तरीके से जो व्यक्तित्व है उसमें बहुत ज़्यादा निखार लाती है, एक जो स्ट्रांगनेस होती है एक प्रकार से कैरेक्टर में, वो यहाँ पर ये बिल्ड कर देते हैं। तो ये जितनी भी इस तरह की जो कमियाँ रहती हैं वो कहीं ना कहीं छुप जाती हैं या फिर वो आ ही नहीं पाती सामने। अदरवाइज़ इस कंडीशन में मैनेजमेंट से लेकर के कम्युनिकेशन तक कहीं ना कहीं स्ट्रगल, स्ट्रेसेस या हिचकिचाहट ये देते हैं।
थर्ड फिंगर की लेंथ थोड़ी सी शॉर्ट है तो बहुत ज़्यादा कला प्रेमी, साहित्य प्रेमी आप नहीं रहेंगे या बहुत ज़्यादा क्रिएटिव ऐसे वर्क करना पसंद नहीं करते, नहीं करेंगे। इस कंडीशन में आप रूल्स रेगुलेशन डिसिप्लिन को ज़्यादा कहीं ना कहीं मेंटेन रखेंगे या उसके अकॉर्डिंगली वर्क करेंगे। इस तरह के जब भी गैप मेंटेन होते तो इसे इंडिपेंडेंस ऑफ यहाँ पर एक्शन, इंडिपेंडेंस ऑफ थॉट कहते हैं। और इसका सीधा तात्पर्य इतना ही होता है कि यह independent nature approach, freedom lover type का पर्सनैलिटी देता है। इस कंडीशन में बहुत ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कौन क्या सोच रहा है, कौन क्या कह रहा है। आप जैसे जातक अपने काम में मग्न या मस्त रहने वालों में से होते हैं और सुन सबकी लेते हैं, करते अंततः अपने मन की हैं। यहाँ first and second finger merge हो गया है, जिसके कारण आध्यात्मिक रुचि या धार्मिक किस्म की प्रवृत्ति उत्पन्न हो जाती है और तमाम तरह के रहस्यमय विद्याओं के प्रति रुचियाँ बढ़ने लगता है अथवा दान, धर्म, पूजा पाठ इन सारी चीज़ों में भी विश्वास आता है या इन सारे कामों से आत्मीय संतुष्टि मिलता है। फिंगर के ऊपर सीधी ऐसी खड़ी रेखा मित्रतापूर्वक स्वभाव को दर्शाती है, जिसके तहत हर परिस्थिति माहौल में अपने आप को ढाल पाना, हर प्रकार के लोगों के साथ संबंध अच्छे रखना, लंबे मधुर रिश्ते निभा पाना और रिसोर्सफुल पर्सनैलिटी होना, यानी किसी भी व्यक्ति को किसी भी तरह की मदद कॉन्टैक्ट्स के थ्रू कर पाना, ये सारे कॉम्बिनेशन ऐसी सीधी खड़ी रेखाएं देती हैं। फिंगर के जो नोट्स हैं वो डेवलप थोड़े क्लियर कट नहीं है, जैसे यहाँ पर और लास्ट में खासकर। तो इस कंडीशन में इन्वेस्टमेंट करते समय मनी मैटर्स में और कहीं भी मेजरली एक प्रकार से फाइनेंशियल डिसीजन लेते समय आपको कहीं ना कहीं डिफ़िकल्टीज आएगी या किसी न किसी व्यक्ति विशेष के गाइडेंस या सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगा डिसीजन लेने के लिए। फेलेंजेस एंड इंटरनल मास जब डेवलप्ड होते हैं तो स्टेमिना, एनर्जी या रोग प्रतिरोधक क्षमता अच्छा होता है और जो थंब का साइज़ है वो यहाँ पर शॉर्ट है, तो टू द पॉइंट बात करना, स्ट्रेट फॉरवर्ड नेचर रखना और बहुत जल्दी अपने लिए गए निर्णय या बनाए गए योजना में परिवर्तन करना, ये भी एक व्यक्तित्व में होता है। और फर्स्ट फेलेंज पर आड़ी रेखा हाइपरटेंशन एंड वरीज भी दे जाती है। ये बेफिजूल की चिंता या सैटर्न की आड़ी रेखा के कारण भी होता है, जो अननेसेसरीली ओवर थिंकिंग यहाँ पर कराते हैं और इस कारण से अनवांटेड स्ट्रेस प्रेशर अपने आप बिल्ड होना शुरू होता है। पाम का स्ट्रक्चर आपका लंबाई में ज़्यादा है, जिसके कारण यह lots of dream desire and ambitions create करता है। जीवन के प्रति बड़ी सोच अप्रोच होती है। थिंकिंग डिज़ायर में कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर पाते हैं, अपने सराउंडिंग एनवायरनमेंट से ईजिली इन्फ्लुएंस होते हुए भी पाए जाते हैं और इसे यहाँ पर कहते हैं बेसिकली फायर एलिमेंट हैंड, जो emotional, impatient, impulsive and quick decision taking skills on the behalf of feeling यहाँ जनरेट करता है। नीचे का पोर्शन भी बहुत अच्छा डेवलप्ड है, तो किसी प्रकार के सुख सुविधा संसाधन या मन चाहे परिणाम पाने में कोई भी कमी आपको नहीं रहेगा। शुक्र जब भी अच्छे होते हैं तो lust, luxuries, comfort and pleasure, इन सारी चीज़ों के फुलफिलमेंट यानी मटेरियलिस्टिक जितने डिज़ायर हैं वो सब फुलफिल होते हैं। चंद्र अच्छे होते हैं तो ट्रैवलिंग व खान पान व हमेशा नई नई चीज़ों के प्रति एक प्रकार से कंसंट्रेशन रखना, नई नई चीज़ों के प्रति नॉलेज गेन करना, इतिहास में रुचि रखना, नई चीज़ें एक्सप्लोर करना, ये सारे कॉम्बिनेशन या सकारात्मक सोच रवैया अच्छा देते हैं। अभी बात करते हैं आपके जुपिटर माउंट से। तो जुपिटर माउंट के ऊपर आपके एक square का sign यहाँ है, एक square का sign यहाँ है और एक और यहाँ है। इस तरह के square के साइंस होना बहुत ही लक्की बना देते हैं। सांसारिक सुख, पारिवारिक सुख, दाम्पत्य सुख ये फॉर्मेशन देते हैं। जैसा सूर्य पे भी हमने देखा कि square का छोटा सा चिन्ह बन रहा है, लेकिन वो कितना अच्छा कंफर्मेशन दे रहा है कि आपको टॉप पोजीशन, वेल्थ या गुडविल, रिस्पेक्ट, ये सारी चीज़ें अच्छी मिलेगी। क्योंकि ये जो square के साइंस होते हैं ये सब प्रोटेक्शंस के sign होते हैं। square ही नहीं, बहुत सारे चिन्ह जो रेक्टेंगल, triangle, fish, ये सब जीवन में सिर्फ उद्धार करने के लिए ही आते हैं। और ये सब तभी आते हैं जब व्यक्ति का माइंडसेट बहुत अच्छा हो, कर्म प्रेजेंट में बहुत अच्छे हो रहे हों, डेडिकेशन किसी भी काम के प्रति या जो सोच है, अप्रोच है लाइफ के प्रति बहुत अच्छी हो रही हो। तो जब योग्यताएं होती हैं तभी ये फॉर्मेशंस आते हैं। तो जैसे ये जुपिटर के ऊपर आ रखे हैं तो इसका सीधा मतलब ये है कि आपको स्टडीज़ में मन लगता है, स्टडीज़ को लेकर के आप बहुत ज़्यादा सीरियस है, कॉन्शियस हैं। और दूसरा, लॉन्ग हार्ड डीप स्टडीज़ का ये प्रोमिनेंट sign हो जाता है। तो यानी इस कंडीशन में पढ़ाई लिखाई बेकार नहीं जा सकती, उसका बहुत अच्छा उपयोग होता है। और आपने कब का कौन सी चीज़ कहाँ पढ़ी हो, वो कब आपको कैसे याद आ जाए ये आपको भी नहीं पता, क्योंकि इस कंडीशन में जुपिटर का जो मेन कारक है वो आपके ज्ञान के हैं, विद्या या एक तरीके से इंफॉर्मेशन के जो कारक हैं बुद्धि के, वो मरकरी हो जाते हैं। तो मरकरी डेफिनेटली दबे हुए हैं, तो बहुत ग्रेट इन्फॉर्मेशन में, बहुत ग्रेट डिटेल में जाने की आदत आपके अंदर इस कारण से नहीं है। लेकिन ओवरऑल मतलब एक पॉइंट से पूरी पिक्चर समझ जाना, ये काबिलियत कौन दे रहे हैं आपको? जुपिटर दे रहे हैं। तो ये जुपिटर आपके इसी कारण बहुत अच्छे हैं। एक तो प्रोफेशनल वे में या नॉलेज के वे में ऐसे ये हेल्प करेंगे आपको। प्रॉस्पेरिटी मैरिज के बाद बहुत बढ़ती है, प्रॉपर्टीज़ अच्छी देखने को मिलती है, सोसाइटी में स्टेटस अच्छा होता है और बड़े लोगों से, जो लोग पोजीशन अथॉरिटी में हैं, जिनका एक वर्चस्व है, उन सबसे कनेक्शंस बहुत अच्छे बिल्ड हो पाते हैं। दूसरों को आप जैसे जातक गाइडेंस, एडवाइस, सजेशंस बहुत अच्छा दे पाते हैं। तो as a consultant, as a mediator भी अगर इसमें वर्क अगर किया जाए, एज अ टीचर भी, तो भी लाभ अच्छा मिलता है। बट इस प्रकार के कॉम्बिनेशंस और जिस तरह से आप अभी बिलोंग कर रहे हैं अकाउंटिंग सेक्टर में, तो ये डेफिनेटली आपको सीईओ या कोई ना कोई बड़े लेवल तक डेफिनेटली लाइफ में पहुंचाएंगे। यानी इस तरह के लेवल तक कि जिसमें हर तरह के जो ऑफिसर्स हैं या हर तरह के जो मैनेजमेंट है या ब्रांच के लोग हैं वो आपके अंडर में एडवाइस या सजेशंस लेने आए, इस कारण से।
saturn की जो स्थिति है उसमें दिक्कत सिर्फ इतनी है कि कंसिस्टेंटली लाइन रन नहीं हो रही है। यहाँ पे ये मस्तिष्क रेखा के पहले ही रुकना शुरू हो गई। हालांकि ये कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ये चेंजेस को ही डिनोट करता है, लेकिन ये जीवन में अस्थिरता को भी दर्शाता है। बार बार परिवर्तन होने के कारण एक, एक तरीके से भागदौड़ी जीवन में ज़्यादा होती है या संतुष्टि बहुत कम मिलता है, क्योंकि हर क्षेत्र में फिर ध्यान नहीं दे पाते और इस कंडीशन में हर तरह का काम करने का आपका मन होगा और हर तरह के काम करने की अपॉर्चुनिटी भी आएगी, लेकिन फोकस आपका हर जगह नहीं हो पाएगा या हर तरह का काम पूरा नहीं होगा। इसीलिए इस कंडीशन में काम आधे अधूरे होते हुए देखने को मिलते हैं। पर पैसों की कोई कमी ना होना इस प्रकार की अपॉर्चुनिटी लाइन देती है। इसे saturn line ही कहते हैं। ये डबल सोर्स ऑफ अर्निंग को, गुड ओल्ड एज को और सारे कंफर्ट्स जोन या कंफर्ट्स लग्जरीज को एंजॉय करने के योगों को रिप्रेजेंट करता है। लेकिन ये फॉर्मेशन कभी भी सेटिस्फेक्शन नहीं देता। तो आपके लाइफ में मेन जो इशू रहने वाला है saturn के द्वारा वो है अनसेटिस्फेक्शन, अनस्टेबिलिटी और इनसिक्योरिटी की भावना हमेशा आते रहना। सन माउंट के ऊपर मल्टीपल्स लाइन है, कोई इशू इतना डेंजर यहाँ पर नहीं है क्योंकि क्रॉसेस के साइंस इसने नहीं बनाया है। तो इस, इस कारण से आपके पास टैलेंट या नॉलेज या स्किल्स अलग-अलग चीज़ों का रहेगा, लेकिन उसमें से जो यूटिलाइजेशन है वो कोई ना कोई एक ही चीज़ होगा। इसीलिए बेफिजूल की भागादौड़ी या बेफिजूल के वर्क करने से यहाँ पर आपको बचना चाहिए। एक यशस्वी योग यहाँ पर डेवलप्ड होता हुआ दिखाई देने लग रहा है। इस कंडीशन को यशस्वी योग कहा ही इसलिए जाता है क्योंकि यह, अ, संघर्ष के बाद मिलने वाले सफलता को, आलीशान घर के सुख को और अच्छे खासे गुडविल के साथ रॉयल्टी बेस्ड पर्सनैलिटी को डिनोट करते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपके जीवन में आएगी। अगर यह तिल है तो किसी काम का क्रेडिट या रिवॉर्ड अवार्ड मिलने में डिफ़िकल्टीज आती है या नेम रिस्पेक्ट गेन करने में प्रॉब्लम होती है। लेकिन जैसा हम देख सकते हैं कि एक फिश या एक फिश सिंबल इधर बनता प्रोमिनेंट दिखाई दे रहा है, एक यहाँ बन रहा है, एक square पहले ही बना चुका है। तो इतना कोई अगेन प्रॉब्लम आपको job, career, name, respect, success इस सब के रिगार्डिंग नहीं रहेगा। इवन आपका तो पोजीशन एंड पावर इतना स्ट्रांग रहेगा कि आपके किसी भी काम में कोई व्यक्ति हाथ ही नहीं लगाएगा या उंगली नहीं उठाएगा, या आपके काम या आपके नाम से दूसरों के काम बनते हुए दिखाई देंगे। तो ये सन बहुत अच्छा आपका जा रहा है। और मरकरी के ऊपर एक से अत्यधिक रेखा होना, मल्टीटास्किंग नेचर, मल्टीपल इंटरेस्ट और मल्टीपल लैंग्वेजेस के प्रति नॉलेज रख पाने की युति को, दूसरों के प्रति करुणा दया रखना, हॉस्पिटैलिटी रखना, दूसरों को हील अपने बातों से, अपने कर्म से, अपनी योग्यताओं से, अपने पैसों से कर पाने की युति भी यह देता है। तो ये combination pure business luck, business sense देता है, जिसके तहत लोग ऑटोमेटिकली अट्रैक्ट होते हैं आपके नेचर पर्सनैलिटी के कारण, या लोगों को बांधे रखने की सक्षमता, उनसे काम निकलवाने की योग्यता, ऐसा मरकरी अच्छा देता है। अब जैसे आप अकाउंट्स के फील्ड से बिलोंग कर रहे हैं, तो इसीलिए भी यहाँ मल्टीपल्स लाइन है, क्योंकि ये आपके अंदर स्किल्स या नॉलेज उसके रिगार्डिंग अच्छा दे रहा है। और दूसरा, इस कंडीशन में भले ही फिंगर शॉर्ट हो जो फाइनेंशियल मैनेजमेंट में डिस्टर्बेंस दे रही हो, लेकिन माउंट अच्छा है और आपका जो मरकरी लाइन है वो अच्छा है, तो आपकी स्किल्स में यानी योग्यताओं में कोई भी कमी नहीं है। तो आपके केस में फाइनेंशियल मैनेजमेंट यानी आपके पर्सनल लाइफ में भले ही ना हो, लेकिन आपके काम में कोई उंगली ना उठाए, यह सूर्य भी दर्शा रहे हैं, ये मरकरी भी ऐसी योग्यता आपको दे रहे हैं। हृदय रेखा के अंत में गोपुच्छ की आकृति good sense of humour and flirty romantic nature देते हैं। लंबे समय तक दुखी नहीं रह पाते, कहीं ना कहीं अपने खुशी ढूंढना, दूसरों के खुशी में शामिल होने जैसे योगों को ये जनरेट करते हैं। और जब भी यूनियन लाइन डिक्लाइन ऐसे हो तो पार्टनर थोड़े डोमिनेटिंग हो जाते हैं, या फिर आप ही जैसे जातक पार्टनर को ज़्यादा तवज्जो देते हुए पाए जाते हैं। हार्ड लाइन इतना फेल करके चलना यानी बहुत सारे इमोशंस कैरी करना, जितना हो सके सब बाहर निकालिए, ये आपको कभी भी इमोशनल डिस्टर्बेंस, मूड स्विंग्स नहीं देंगे। हार्ट लाइन जुपिटर से कंजंक्ट है, इस कंडीशन में ये ईमानदार बनाते हैं। एक शाखा ऊपर की तरफ गई है तो इमोशनल और सेंटिमेंटल और ऑनेस्ट लॉयल पर्सनैलिटी देते हैं, और एक शाखा मंगल पे गई है जिसके कारण एग्रेशन और प्योर लॉजिकल पर्सनैलिटी को डेवलप करते हैं। तो ये mix type of nature personality की निशानी है, लेकिन इसमें जुपिटर का रोल बहुत अहम है, तो इसलिए चाह करके भी किसी का बुरा नहीं कर पाना, बहुत ईमानदार सत्यवादी किस्म का व्यक्तित्व देखने को मिलना और कभी भी किसी भी तरह का इल्ज़ाम आपके ऊपर ना लगना, ये तीनों कॉम्बिनेशन इस प्रकार का हार्ट लाइन दे देता है। आप अपने इमोशंस को कहीं शो नहीं कर पाएंगे, ये आपके अंदर प्रॉब्लम रहेगा, क्योंकि जिनके हथेली में इसे त्रिशूल जैसा sign या तीन फॉर्मेशन हार्ट लाइन के हो जाते हैं तो कौन सा इमोशन कब कैरी हो रहा है ये आप भी जज नहीं करेंगे। आपका एक समय मन करेगा कि आज जाके थोड़ा चिल मारें या अपने मित्र यार दोस्तों या कहीं भी मिलें, और जैसे ही जा रहे हैं वहाँ पे तो कोई और ही इमोशंस लेकर के जा रहे हैं, कोई और ही जा कर के वहाँ प्रैक्टिकल हो जा रहे हैं, लॉजिकल हो जा रहे हैं। तो ये बदलते रहता है और ये बदलते भी रहेगा, इसीलिए इमोशंस किसी भी तरह से ऑन द स्पॉट निकालना आपको ज़रूरी है इमोशनल हेल्दी रहने के लिए। मस्तिष्क रेखा में जब भी ऐसे आइलैंड के फॉर्मेशन होते हैं लाइफ लाइन में, तो बचपन थोड़ा कष्ट में साबित होता है, लेकिन ये कष्ट आपको मात्र यहाँ पंद्रह से लेकर के अट्ठारह के बीच में ही था, मानसिक तनाव यानी घरेलू परेशानी यानी। लेकिन उसके बाद में हम देखें तो धीरे धीरे मस्तिष्क और जीवन रेखा में इंडिपेंडेंसी अच्छी हो गई, यानी उम्र बाईस तेईस तक आते आते, तो इस उम्र तक आते आते इंडिपेंडेंसी अच्छी मिल गई। लेकिन इतने समय तक जो मस्तिष्क रेखा जीवन रेखा साथ में चली, तो ये पूछ पूछ करके काम करने की आदत भी दे देता है कुछ समय के लिए। लेकिन इस कंडीशन में फैमिली पर डिपेंडेंट या दूसरों पर डिपेंडेंट तब तक आप थे। ट्वेंटी थ्री के बाद में सारे इंडिपेंडेंसी आ गई, खुद से डिसीज़न लेना शुरू किया, माइंड लाइन स्ट्रेट है, टू द पॉइंट बात करना, स्ट्रेट फॉरवर्ड नेचर रखना, लॉजिकल पर्सनैलिटी होना, इस कंडीशन में मेमोरी शार्प होना, ग्रेस्पिंग स्किल्स अच्छी होना, विवेकवान होना, बुद्धि विवेक का सदुपयोग कर पाना, क्योंकि जो पास्ट एक्सपीरियंसेस है उसके बिहाफ पर डिसीजंस अच्छे लेना, इसीलिए यह माइंड लाइन नॉलेज के लिए, एक्सपीरियंसेस के लिए और उनके बिहाफ पर डिसीजंस लेने के लिए अच्छा है। यही एकमात्र रीज़न भी है कि आउटर मार्स पे आपकी सीधी खड़ी रेखाएं इतनी ज़्यादा हैं जो शत्रुहंता योग का निर्माण करती है। इस कंडीशन में रोग, ऋण, शत्रु इन तीनों चीज़ों से मुक्त हो जाते हैं। इसलिए कोई भी व्यक्ति आपका जीवन में अगर तकलीफ देने आ रहा है किसी भी तरह से, आप आगे से रिस्पॉन्स मत करिए, वो, वो व्यक्ति ऑटोमेटिकली डिस्ट्रॉय हो जाएगा। इन सब तरह की लाइन को कहते हैं वरीज लाइन, जो ओवर थिंकिंग, नेगेटिव थिंकिंग और इमीडिएट बिना सोचे समझे किए गए काम से होने वाले नेगेटिव रिस्पॉन्स के कारण भी आती है। इन सब का हार्डली असर जो है वो 36 के ही आसपास तक है, उसके बाद में नहीं है, क्योंकि उसके बाद में हम देखें तो 37 में प्रोग्रेस लाइन निकली है और यहाँ पर भी 37 में ही चेंजेस है, तो खुद के एफर्ट से एक्सट्रीम लेवल का सक्सेस मिलने वाला है आपको। और इसका लाइफ लाइन का फ्लो बाहर की तरफ जा रहा है, जो अच्छे खासे ट्रैवलिंग को, फॉरेन ट्रैवलिंग को या मल्टी सिटीज़ के वर्क को डिनोट करते हैं। और सपोर्टिव लाइन बहुत एक्टिव हो रही है, तो बहुत लोगों का सपोर्ट आपको आगे चल के, आगे चल के यानी 42 43 के बाद में मिलने वाला है। बचपन में थोड़ा फ्रस्ट्रेशन, एग्रेशन था, लेकिन फ़िलहाल इतना कोई नेगेटिव मार्क्स आपका है नहीं। आउटर मार्क्स भी डेवलप ठीक है, तो मेंटल स्ट्रेंथ अच्छा रहने वाला है, मेंटल स्टेबिलिटी अच्छी रहेगी, साहस अच्छा रहेगा, करेज यानी। शुक्र अच्छा डेवलप्ड है, फैशन, ब्यूटी, इंटीरियर डिज़ाइनिंग के प्रति इंटरेस्ट, नॉलेज अच्छा होता है, यूनिक चॉइसेस रहता है, ब्रांडेड चीज़ें ही पसंद आती है, लग्जरीज कंफर्ट्स में या रॉयल्टी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग में कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर पाते और शौकीन किस्म का व्यक्तित्व देता है, तो बड़े शौक अरमान होते हैं और उन सब में खर्चा भी ज़्यादा होता है। केतु की स्थिति सामान्य है और चंद्र की तो भाग्य रेखा ही है, तो मदर सपोर्ट अटैचमेंट पहले अच्छा होना, जन्म स्थान से दूर प्रगति होना और अपने पैशन हॉबी के द्वारा भी सक्सेस या नेम रिस्पेक्ट पाना, स्पाउस के आने के बाद कंफर्ट बढ़ना, लोगों का अननेसेसरीली अनडाउटली सपोर्ट बहुत अच्छा मिलना, ये सारे कॉम्बिनेशन और मरकरी लाइन, ये दोनों आपके जीवन में अच्छा खासा तरक्की बार बार दिखा रहा है। और वहीं लेफ्ट हैंड में भी देखें तो माइंड लाइन का स्ट्रेंथ अच्छा जा रहा है और यहाँ पर भी देखिए मून luck line का कनेक्शंस बहुत स्ट्रॉन्ग आ रहा है। और शनि की स्थिति में क्या हो गया कि सपोर्टिव हार्ट लाइन जो है यहाँ पर आपके अपॉर्चुनिटी लाइन को क्रॉस करके जा रही है, तो कई मरतबा मल्टीपल अपॉर्चुनिटीज़ आती है, ग्रैब नहीं हो पाता है, या फिर सेटिस्फेक्शन जो बात कही थी राइट हैंड में भी वो नहीं मिल पाता, उसको ये आइडेंटिफाई करता है। और इधर भी square के sign से बेफिक्र रहिए, बहुत बड़ा पद प्रतिष्ठा सम्मान आपको जीवन में मिलेगा और बहुत जल्द यानी 37 से लगातार मिलते ही रहेगा। तो ये थी सबसे महत्वपूर्ण बातें आपके हाथ के रिगार्डिंग। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।